Hello friends, welcome to TheExamToppers. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। हाल ही में भारत चीन के विवाद में कोई कसर नहीं रही कि अब नेपाल की ओली सरकार भी चीन की खोली में जाती नजर आ रही है। चमगादड़ चीन अपनी निगाहें नेपाल पर गड़ा रहा है ताकि नेपाल को अपना मानकर उससे भारत पर चोट पहुंचाई जा सके। इसके कई उदाहरण देखे जा सकते हैं, जिसमें हालिया मुद्दा भारतीय क्षेत्र को नेपाल अपना बता रहा है। अपने नए नक्शे को भी वहां की संसद में पारित करवा लिया है, जिसमें लिपुलेख, kalapani और लिम्पियाधुरा क्षेत्र को वह अपना बता रहा है। लेकिन अब नेपाल चालबाज चीन के बहकावे में आकर भारत नेपाल सीमा पर बांध के मरम्मत कार्य में रुकावट को पैदा कर रहा है। इसी क्रम में हाल में नेपाल ने बिहार में किया है अपनी 500 मीटर भूमि होने का दावा। इसके साथ ही उसने बांध की मरम्मत पर भी रोक लगा दी है, जिससे बिहार में बाढ़ आने का भी खतरा मंडरा रहा है। तो आइए इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं इस बारे में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। जैसा कि लिपुलेख, kalapani व लिम्पियाधुरा की सीमा विवाद व अन्य मसलों पर नेपाल से भारत के बढ़ते तनाव के दौरान दोनों देशों के बीच एक और नया विवाद खड़ा हो गया है। नेपाल ने बिहार के चंपारण क्षेत्र स्थित एक बांध की मरम्मत पर रोक लगाते हुए वहां की 500 मीटर भूखंड पर अपना दावा किया है। यह बांध नेपाल से आने वाली लाल बकैया नदी पर पहले से ही है। इस घटना से नेपाल व भारत के बीच एक नया तनाव पैदा हो गया है। तो अब हम चर्चा करते हैं नेपाल ने बिहार सीमा पर जो रोका है बांध की मरम्मत उसके बारे में। तो नेपाल ने बिहार के पूर्वी चंपारण के ढाका अनुमंडल स्थित बलुआ गुआबारी पंचायत के निकट लाल बकैया नदी पर बांध की मरम्मत के कार्य को रोक दिया है। इस बारे में नेपाल का कहना है कि यह बांध उनकी जमीन पर बनाया जा रहा है। नेपाल के विरोध के बाद बिहार के सिंचाई विभाग ने भारतीय क्षेत्र में काम को रोक दिया है। हम चर्चा करते हैं साल 2017 में आई भीषण बाढ़ के बारे में, जिससे यह बांध टूट गया था। 2017 में आई बाढ़ से टूट गया था। इसकी मरम्मत पर नेपाल ने आपत्ति जताई थी, जिसके बाद काम रोक दिया गया। बांध बन जाए तो पूर्वी चंपारण जिले के ढाका और पताही में बाढ़ की रोकथाम करना संभव हो सकेगा। अब हम बात करते हैं जो मेन मुद्दा है कि 500 मीटर का भूखंड का विवाद है, तो यह कहाँ है, क्या है इसके बारे में। तो भारत के सशस्त्र सीमा बल अर्थात एसएसबी व पूर्वी चंपारण जिला प्रशासन के अनुसार यह विवाद भारत नेपाल सीमा पर पिलर संख्या 345-5 और 345-7 के बीच के 500 मीटर के भूखंड को लेकर है। नेपाल बांध को लेकर जब भी आपत्ति करता था, भारत व नेपाल के अधिकारी बातचीत से इस मामले को सुलझा लिया करते थे, लेकिन इस बार दोनों देशों के बीच बढ़े तनाव के बीच ऐसा संभव नहीं हो सका है। सीमावर्ती क्षेत्र के लोगों का मानना है कि बांध के विवाद को नेपाली सशस्त्र सीमा प्रहरी व सीमा पार के नेपाली नागरिक उलझा रहे हैं। नेपाल के ग्रामीणों ने एसएसबी के साथ कई बार दुर्व्यवहार भी किया है।
जैसा कि इस विवाद में ऐसा माना जा रहा है कि किसी बड़ी विदेशी शक्ति अर्थात किसी विदेशी देश, जैसा कि आप समझ सकते हैं कि वर्तमान में भारत का दुश्मन कौन चल रहा है, तो उसके होने की आशंका भी जताई जा रही है। तो इसी बीच बांध की मरम्मत पर लगी रोक से सीमाई इलाकों में लोग भी डरे हुए हैं। बलुआ गुआबारी के लोगों के अनुसार नेपाल के साथ भारत का सदियों पुराना सामाजिक एवं सांस्कृतिक संबंध रहा है। दोनों देशों की सीमाएं भी खुली रही हैं। ऐसे में अचानक संबंधों में तनाव व बांध की मरम्मत पर रोक के पीछे कोई बड़ी विदेशी शक्ति का भी हाथ नजर आ रहा है। जैसा कि नेपाल में उग्र राष्ट्रवाद को कार्टोग्राफिक विवाद ने बढ़ाया है, तो इस बारे में भी हम जान लेते हैं। तो सवाल उठता है कि भारत व नेपाल के बीच क्या विवाद है। तो ब्रिटिश शासन के दौरान वर्ष 1816 में बिहार के पूर्वी चंपारण के सुगौली में भारत व नेपाल के बीच एक संधि हुई थी, जिसे सुगौली की संधि कहते हैं। इस संधि से दोनों देशों की सीमाएं तय होती हैं। संधि के अनुसार ब्रिटिश शासकों ने काली नदी के उत्पत्ति स्थल को भारत और नेपाल की सीमा तय किया है, जिसे लेकर दोनों देश की अलग-अलग राय है। नदी के उद्गम स्थल को लेकर भारतीय क्षेत्र लिपुलेख, kalapani व लिम्पियाधुरा पर नेपाल अपना दावा कर रहा है। दोनों देशों के बीच इस कार्टोग्राफिक विवाद ने ही नेपाल में उग्र राष्ट्रवाद को बढ़ा दिया है और यही कार्टोग्राफिक विवाद है। जैसा कि lipukekh darra विवाद जो है उसके ऊपर भी आपको वीडियो प्रोवाइड किया गया है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं कि बिहार की सीमा पर हालिया तनाव को लेकर क्या असर पड़ रहा है। तो लिपुलेख, kalapani व लिम्पियाधुरा के कारण दोनों देशों के बीच उपजे तनाव का असर बिहार नेपाल सीमा पर स्पष्ट रूप से दिख रहा है। हाल ही में बिहार के सीतामढ़ी के कुछ ग्रामीणों को नेपाल पुलिस ने बंधक बनाकर पीटा तथा उन पर गोलाबारी भी की है। घटना में एक भारतीय की मौत भी हुई है। पूर्वी चंपारण से सटे नो मैंस लैंड पर नेपाल में कोरोना से मरे लोगों के अंतिम संस्कार की खबरें भी मिल रही हैं। अब नेपाल ने बांध की मरम्मत रोक दी है, जिससे बिहार में बाढ़ का खतरा बढ़ने की पूरी पूरी संभावना है। जैसा कि भारत के लिए नेपाल अहम रहा है, लेकिन चीन का खतरा इस बार मंडरा रहा है। तो तमाम विवादों के बावजूद चीन व भारत के बीच स्थित बफर व लैंडलॉक देश नेपाल भारत के लिए बेहद ही अहम रहा है। भारत ने भी नेपाल के विकास में अहम योगदान दिया है, लेकिन हाल के दिनों में चीन ने धीरे-धीरे नेपाल में अपना प्रभाव बढ़ाया है। चीन अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव अर्थात बी आर आई में नेपाल को एक अहम सहयोगी मान रहा है और वैश्विक व्यापार बढ़ाने की योजना के तहत वहाँ बड़े पैमाने पर निवेश भी कर रहा है। इसी के कारण नेपाल में जो स्थिति उत्पन्न हो रही है उसका सबसे बड़ा हाथ चीन का माना जा रहा है, क्योंकि चीन आर्थिक सहायता नेपाल को दे रहा है, जिसकी वजह से नेपाल भारत से शत्रुता मोल ले रहा है। तो माना जा रहा है कि हाल के दिनों में चीन व भारत के बीच बड़े तनाव के बीच चीन के प्रभाव में आकर नेपाल भी इन दिनों सीमा विवाद को उलझा रहा है और हाल ही में उसने अपना नया नक्शा जारी किया है, जिसमें भारत के कुछ क्षेत्र को अपने देश का क्षेत्र बताया है। तो यह थी पूरी चर्चा नेपाल ने 500 मीटर का दावा किया है उसके बारे में, कार्टोग्राफिक विवाद क्या है और भारत नेपाल चीन संबंधी आदि विषयों के बारे में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।